Hello and uh, very good evening to all. Welcome in this uh, special session. This is a kind of prelims based current affair session here. आज इस सेशन में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करेंगे। अगर आप UPSC Prelims को देखते हैं, थोड़ा सा अगर आपने पेपर्स को स्टडी किया है, so you must have realised कि UPSC के अंदर Environment का सेक्शन ओवर द इयर्स बढ़ रहा है, थोड़ा सा चैलेंजिंग हो गया है करंट अफेयर के पर्सपेक्टिव से और ज़्यादा चैलेंजिंग हो रहा है। काफ़ी सारे ऐसे टॉपिक्स जहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं, चैलेंजिंग इसलिए हो जाता है कि जिसके अंदर थोड़ा सा मेमोराइज करने वाली चीज़ है ना। कवरेज भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि न्यूज़ में तो था लेकिन पता नहीं कहाँ से था। Even if you are going with the newspapers and all, still you struggle to find कि हाँ यार कहाँ पे वो चीज़ थी जो रह गई। तो इस तरह का एक टॉपिक है species in news. फाइन, बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है, लेकिन थोड़ा सा इसका कवरेज करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन एक बार इसके साथ अच्छी बात यह है कि एक बार अगर आपने इसको कवर कर लिया है तो फिर मार्क्स यहाँ पे फैच हो जाते हैं, और अगर आपने यहाँ से क्वेश्चन निकाल लिए तो कंपैरेटिवली आपके लिए इजी हो जाता है, क्योंकि UPSC का जो प्रीलिम्स का कट ऑफ है अभी आप देख रहे हैं किस तरीके से रह रहा है। पिछले तीन चार साल से लगातार आपका फिफ्टी परसेंट के नीचे ही जा रहा है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में ये जो टॉपिक है इसको हम यहाँ पे लेंगे, species in news. Okay, will try to cover this particular topic in parts. तो आज जो फर्स्ट पार्ट है, ओके, यहाँ पे देखते हैं कौन-कौन सी species थी जो पूरे साल भर, जो दो हज़ार तेईस साल गया है, लास्ट ईयर जो गया है, उसमें न्यूज़ में रही हैं। उन सभी species की यहाँ पे हम चर्चा करेंगे। आ, ये एक चीज़ मैं यहाँ पे मेंशन कर दूँ कि आपको जो करंट अफेयर प्रीलिम्स के लिए पढ़ना है, कम से कम 1.5 ईयर का तो मिनिमम कवर करना है। मतलब जनवरी 23 से और लेट अस से फिफ्टींथ ऑफ मई तक का करंट अफेयर आपके पास होना चाहिए, ठीक है। और अगर थोड़ा सा एक्सटेंड आप कर सकते हैं, टाइम आपके पास है, so try to go for two year current affair, ठीक है। शुरू करते हैं एक एक करके सारी species को यहाँ पे लेंगे। If I am audible, all is fine, please give a thumbs up guys. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। uh, जो नए बच्चे हैं, लेट मी जस्ट मेंशन कि यार Sure IAS जो ऐप है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है, वहाँ से आप Sure IAS ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। काफ़ी सारे फ्री रिसोर्सेज यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। डेली जो क्वेश्चन है, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस है, उसको यूज़ कर सकते हैं। कोर्सेज हमने लॉन्च किए हैं, तो यहाँ पे इकोनॉमी का कोर्स है जो कल से ही शुरू हुआ है, you can go for that economy course. और करंट अफेयर हम prelims based current affair cover करेंगे। दो साल तक के करंट अफेयर हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं, तो ये बैच पंद्रह तारीख से शुरू हो रहा है, इसके लिए भी आप चल, जा सकते हैं। करंट अफेयर का बैच किस तरीके से रहेगा वो आज वाले सेशन से आपको काफ़ी कुछ आइडिया लगेगा कि हम किस तरीके से करंट अफेयर को अप्रोच करेंगे।
Getting this? Combo offer के लिए भी जा सकते हैं जहाँ पे दोनों को आप एक साथ अप्रोच कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, सब्सक्रिप्शन आपको कैसे लेना है। फाइन, चलिए शुरू करेंगे। पहले ये मैं मेंशन कर दूं कि Environment में केवल species ही नहीं है, Environment रिलेटेड टॉपिक्स में पॉल्यूशन भी आता है, क्लाइमेट कन्वेंशंस भी हैं, काफ़ी सारे प्रोटोकॉल्स हैं, ठीक है। तो बहुत सारा ऐसा कंटेंट है जो Environment में news है, उसमें से एक टॉपिक हम यहाँ पे ले रहे हैं जो है species in news, ठीक है। देखिए सोर्सेज जो भी है, मेजर जो न्यूज़पेपर हैं, हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस, वो तो हम कवर कर ही रहे हैं। डेली बेसिस पे आपकी क्लास भी होती है, ठीक है, जहाँ पे हम हिंदू को कवर करते हैं इंक्लूडिंग एडिटोरियल पार्ट। लेकिन यहाँ पे हमने थोड़ा सा वास्ट रखा है, जो दूसरे सोर्सेज हैं फाइन, जहाँ पे भी Environment रिलेटेड news है उनको भी यहाँ पे हमने कवर किया हुआ है। गेटिंग दिस? देखिए सिल्वर कॉक्सकॉम्ब ये news में रहा, क्यों news में रहा, तो UPSC किस तरह से क्वेश्चन पूछेगा ये भी थोड़ा सा आइडिया यहाँ पे आपको लग जाएगा। फाइन, जैसे UPSC इसका नाम देके ये भी पूछ सकता है कि ये क्या है, क्या कोई एनिमल है, बर्ड species है, plant species है, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। अगर थोड़ा डिफिकल्ट बनाएगा, एक स्टेप आगे जाता है, तो फिर इसको पूछ लेगा कि क्या इसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, किस चीज़ से रिलेटेड है। तो उस पर्सपेक्टिव से यहाँ पे आपको ध्यान रखना है क्यों ये news में रहा। डाउन टू एक डाउन टू अर्थ मैगजीन आती है, ओके, उसके अंदर आपके Environment का बहुत अच्छा कवरेज है, इवन साइंस एंड टेक के भी कुछ टॉपिक्स वहाँ कवर होते हैं। अ, तो सिल्वर कॉक्सकॉम्ब की यहाँ पे इन्होंने बात की और ये एक तरह का क्या है, प्लांट है, इंडीड वीड है, इसको खरपतवार माना जाता है। आ, इंडिया में भी मिलता है, चाइना में भी मिलता है, तो इसको अच्छा कंसिडर नहीं करते। तो ये news क्या कह रही है, ये news कह रही है कि देखो सिल्वर कॉक्सकॉम्ब जो है कर्नाटका की एक ट्राइब है, सोलिगा ट्राइब, इन्होंने इनके लिए ये प्रॉब्लम क्रिएट नहीं कर रहा है, है ना। For this particular tribe silver coxcomb यहाँ पे ट्रबल क्रिएट नहीं कर रहा है, आ, जबकि ये एक तरह का वीड है, है ना, जबकि ये एक तरह का वीड है। तो सिल्वर कॉक्सकॉम्ब जो है ये क्या है, आ, ये एक तरह का प्लांट है, ट्रॉपिकल इसका ओरिजिन है और ये काफ़ी ब्राइट कलर होते हैं इसका, अगर आपको देखने को मिलेगा रेड और येलो कलर का आपका ये रहता है। इसको वीड एक तरह की खरपतवार कंसीडर किया जाता है। आ, चाइना में भी मिलता है, इंडिया में भी मिलता है। और इसका एक और नाम है लगोस स्पिनच। और इंडीड इसकी जो फैमिली है, सिल्वर कॉक्सकॉम्ब की जो फैमिली है वो आप देखेंगे एमरेंथेसी, ये वही फैमिली है जिससे पालक स्पिनच जो है वो आता है। लेकिन इसमें और पालक में बहुत फ़र्क है। इसको ये जो सोलिगा ट्राइब है जिसकी हम बात कर रहे हैं, सोलिगा ट्राइब अपने खाने में यूज़ कर रही है। तो अच्छी बात इसके साथ ये है कि अगर आप, आपको पथरी है, स्टोन होते हैं, किडनी स्टोन, तो पालक को मना किया जाता है क्योंकि कैल्शियम रिच होता है, ऑक्सैलिक एसिड होता है, ठीक है, वो अच्छा नहीं माना जाता, वो स्टोन फॉर्मेशन करता है। तो उस पर्सपेक्टिव से ये अच्छा है कि इसके अंदर न्यूट्रिएंट कंटेंट तो काफ़ी सारे हैं, लेकिन किडनी की हेल्थ को ये नुकसान नहीं पहुंचाता। तो सोलिगा ट्राइब इससे काफ़ी सारा न्यूट्रिशन ले रही है, काफ़ी सारे विटामिन्स मिनरल्स यहाँ पे ले रहे हैं, ये इसको यूज़ कर रहे हैं। इवन अपना जो लाइव स्टॉक है, जानवर है, उनको भी फॉडर के रूप में, चारे के रूप में ही खिला रहे हैं। Getting this?
एक और नाम कर्नाटका में इसका लोकल लैंग्वेज में फेमस है, दिस इज अन्नी सोपू। तो आपको क्या करना है, प्रीलिम्स रिलेटेड ये जो टॉपिक हैं, इस तरह से बहुत सारे प्रीलिम्स स्पेसिफिक टॉपिक होंगे जिसमें याद रखने वाली चीज़ें हैं, या मैं कहूँ कि इसको रटना पड़ेगा आपको, गेटिंग दिस। तो उनको एक बार के लिए कवर करके रखिए, फिर जब प्रीलिम्स में एक महीना दो महीना है तब उसका रटना शुरू कीजिए। वो रटना तभी हो पाएगा या उसको आप दस बार तभी रिवीजन कर पाओगे जब आपने अपने शॉर्ट नोट बना रखे हैं। गेटिंग दिस? तो चलिए आगे बढ़ेंगे। आ, ये हो गया आपका सिल्वर कॉक्सकॉम। सेकंड टॉपिक पे आते हैं, this is Godavari estuary has become the prime habitat. Estuary क्या होती है? जहाँ से नदी जो है एक तरह का इकोसिस्टम है जहाँ पे रिवर जो है आपका सी के अंदर जाके मिल रहा है। तो इस तरह के जो इकोसिस्टम है वहाँ पे इंडियन स्कीमर, ये एक तरह का बर्ड है, और यहाँ पे ये न्यूज़ आई थी हिंदू के अंदर ये मेंशन था। ओके, तो इसके अंदर ये बता रहे हैं कि जो इंडियन स्कीमर है ये गोदावरी एस्चुरी और इस वाले एरिया में ज़्यादा वहाँ पे अपना हैबिटेट बना रहा है, ज़्यादा वहाँ पे रह रहा है। तो इसके बारे में हमें कुछ बेसिक न्यूज़ देखनी है। देखो इंडियन स्कीमर जो है इसका आईयूसीएन स्टेटस अगर आप देखोगे तो आईयूसीएन स्टेटस में एंडेंजर्ड इसको मेंशन किया है। कोई भी जो स्पीशीज़ है उसको थ्रीट परसेप्शन कितना है, है ना, उसको कितना एक्सटिंक्शन का खतरा है वो हमें पता चलता है आईयूसीएन के अंदर उसका क्या स्टेटस है। तो अगर आईयूसीएन की लिस्ट में कोई भी अगर वल्नरेबल, एंडेंजर, क्रिटिकली एंडेंजर इन तीन कैटेगरी में आता है तो हम कहते हैं ये थ्रीटन्ड स्पीशीज़ है। तो एंडेंजर्ड कैटेगरी में है इंडियन स्कीमर, मतलब थ्रीटन्ड स्पीशीज़ है, फाइन। इसके अलावा ये कहाँ ज़्यादा देखे गए हैं, ये अगर आप देखोगे तो ये कह रहा है कि कोरिंगा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इंडियन स्कीमर देखे गए हैं। कोरिंगा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोरिंगा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है उसकी अगर हम चर्चा करें सो यू विल सी कि ये भी पूछ सकता है कि हाँ कौन से स्टेट में, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन बहुत कॉमन है। अब वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज तो इतनी सारी है, 500 से ऊपर है, कितनी याद रखोगे। तो जो करंट अफेयर में वो अगर याद रखते हो तो क्वेश्चन होते हैं, और काफ़ी बार इस तरह से क्वेश्चन इसने पूछा है। So the thing is that Coringa जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये आपका सिचुएटेड है आंध्र प्रदेश के अंदर, तो ये स्टेट ध्यान रखिए। यहाँ पे जो आपको डार्क ब्राउन कलर में दिख रहा है ये एक्सटेंट मतलब प्रेजेंट जो स्थिति है वहाँ पे ये आपका पूरा इंडियन स्कीमर मिलता है according to the IUCN website. ठीक है, डिक्रीजिंग ट्रेंड है फॉर श्योर, एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा हुआ है। ठीक है, ये बेसिक चीज़ें ध्यान रखनी है। कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का लोकेशन आपको ध्यान रखना है। ग्रेट सी हॉर्स ये न्यूज़ में है क्योंकि इनका जो माइग्रेशन पैटर्न है उसमें थोड़ा वेरिएशन पाया गया जिसकी वजह से ये चर्चा में रहे। ग्रेट सी हॉर्स ये जैसा आप पीछे दिख रहा है इसको समुद्री घोड़ा भी कहते हैं, है ना, देखा होगा आपने या नाम सुना होगा। द थिंग इज दैट पहली बात तो ये क्या है, है ना, क्या ये फिश है या फिर कौन सी कैटेगरी में इसको रखा जाएगा, this thing is again important. ठीक है, Environment का जो स्टैटिक पोर्शन है उसको भी अच्छे से कर लेना। Environment के स्टैटिक पोर्शन में एनिमल क्लासिफिकेशन दे रखा है। एक्सक्यूज मी, एक बहुत अच्छा सोर्स है Environment के लिए, शंकर आईएएस की बुक आती है, वो पढ़िए। अ, अभी भी रेलेवेंट है, नो डाउट, है ना। काफ़ी सारा अपडेशन तो करना पड़ेगा Current Affairs से, but still this is a kind of good book. Hindi medium वाले हैं वो न्यूज़ के नोट्स पे जा सकते हैं। तो, अ, उसमें कैटेगराइजेशन दे रखा है कि कौन से, अ, जो, अ, क्लासिफिकेशन के बेसिस पे कौन सी कैटेगरी में कौन से एनिमल को या इसको रखा हुआ है। तो एक ही वो चैप्टर है, but that chapter is very relevant, very much important, so please go for that chapter as well. ये क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि ग्रेट जो सी हॉर्स है, uh, it could be migrating towards the Odisha due to extensive fishing of the Coromandel coast. Coromandel coast है आपका तमिलनाडु वाला जो कोस्ट है, eastern coast of India, Tamil Nadu के आसपास वो पूरा एरिया, वहाँ से भाग के ये उड़ीसा की तरफ आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फिशिंग हो रही है। अब ग्रेट सी हॉर्स के बारे में बेसिक चीज़ें ध्यान रखिए। आईयूसीएन की लिस्ट में देखोगे वल्नरेबल ये है, ठीक है, वल्नरेबल है मतलब थ्रेटन्ड स्पीशीज़ में एंट्री कर चुका है, इसके एक्सटिंक्शन का खतरा रहेगा। ओके, अ, कहाँ पे ये रह रहा है, एक और इसका नाम है Kellogg sea horse, this is a species of fish. तो ये एक तरह की मछली है, ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है इस पूरे टॉपिक के अंदर। ये एक तरह की मछली है, इंडो पैसिफिक रीजन में ये मिल रहा है, specially eastern Africa to Japan, Africa से लेके जापान तक मिलेगा, मतलब पूरा Indian Ocean and some part of the Pacific. ये हो गया इसका हैबिटेट। स्पीशीज में जो चीज़ें ध्यान रखनी है, उसका ये जो स्टेटस है आईयूसीएन वगैरह ये वाली चीज़ें, और उसका जो हैबिटेट है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। फिर क्या होगा, कई नाम बहुत अजीब से आएँगे, आगे आप जाओगे तो नाम बड़े अजीब अजीब से आएँगे, तो उसमें ये भी ध्यान रखना है कि ये क्या बर्ड है, प्लांट है, किसी तरह की फंगस है, इंडिया में मिलता है नहीं मिलता है। ये जो बहुत छोटे-छोटे फैक्ट, जब आप ये टॉपिक करोगे, जब आपको बहुत छोटे फैक्ट्स लगेंगे, लेकिन एग्जाम टाइम में उनसे क्वेश्चन आपके होते हैं। So you need to be very much aware about these kind of things. Geography के लिए कौन सी बुक पढ़नी है, एनसीईआरटी इज बेस्ट। नई वाली एनसीईआरटी पढ़नी है इलेवंथ ट्वेल्थ की, आ, और उसमें भी अगर आपको करना है तो सबसे पहले इलेवंथ क्लास की दो एनसीईआरटीज हैं वो करिए। आ, उसके बाद अगर आपको लग रहा है कुछ और करना है then you can go for selective reading या टॉपिक्स के लिए जैसे जीसी लियोंग है उसको रेफर कर लिया। ये चलिए, ग्रेट, जो सी हॉर्सेज हैं तो ये फिश हो गया। Okay, frequent areas with abundance of the coral, जहाँ पे कोरल होंगी वहाँ पे ये ज़्यादा, क्योंकि ये क्या करता है, कोई भी जो सरफेस है ना उस पर लैच करता हुआ मिलता है, ठीक है, उससे अटैच होके ये इस तरह से मिलता है, ज़्यादा डीप में नहीं जाएगा, शैलो जो वाटर है वहीं पे इसकी प्रेजेंस हमें देखने को मिलेगी। पुअर स्विमर्स होते हैं, migrate by the rafting, coastal regions of the India, India के जितने भी कोस्टल रीजन है हर जगह पे ये आपका मिलेगा। दिस वल्नरेबल इसका स्टेटस आ गया। सी स्लग न्यूज़ में रहे, सी स्लग अभी रिसेंटली हमने देखा था कुछ दिन पहले, स्नेल्स भी चर्चा में रहे थे। सी स्लग्स क्या होते हैं, एक तरह से मान लीजिए कि स्नेल्स, स्नेल के अंदर क्या होता है, यू हैव दिस, उसके चारों तरफ शेल भी होता है एक तरह का, है ना। सी स्नेल्स की हम बात कर रहे हैं, और जिनको कई बार आप कहते हो कि शंख है और ये सब चीज़ें, तो अगर हम वो शेल हटा देते हैं, वो जो उसका बाहर का जो एक्सोस्केलेटन जिसे हम कहते हैं कैल्शियम कार्बोनेट से जो बना है उसको हटाते हैं, तो काफ़ी सारे, अ, ऐसे स्नेल्स हैं, फाइन, अ, जिनके अंदर ऐसा मान लीजिए कि वो बाहर वाला जो शेल है वो हटा दिया, तो वो उसी तरह की एक कैटेगरी मान लीजिए कि इनका इवोल्यूशन जो हुआ तो वहाँ पे ये जो इनके पास में जो शेल था दैट इज गॉन। सो वही गैस्ट्रोपॉड कैटेगरी में आएँगे जिसमें सी स्नेल्स आते हैं, लेकिन ये है सी स्लग्स, है ना, सी स्लग्स हैं। क्यों न्यूज़ में रहा? क्योंकि इंडिया के अंदर एक नई जो यूनिक कैटेगरी है उसको ढूंढा गया, यूनिक स्पीशीज हमें मिली, nudibranch. Okay, sea slug, this is the name. और ये क्या है, मरीन इन्वर्टिब्रेट्स हैं। ओके, गैस्ट्रोपोडा मतलब सी स्नेल जो हैं उसी के भाई बंधु में मान लीजिए आप, उसी से रिलेटेड हैं। गिल्स इनके होते हैं, ब्रेन्स इनका होता है। फाइन, गिल्स भी हैं, ब्रेन्स भी हैं। सिग्निफिकेंट इंडिकेटर है, एक तरह की इंडिकेटर स्पीशीज के रूप में है। जहाँ पे सी स्लग्स मिल रहे हैं इसका मतलब वहाँ का जो कोरल इकोसिस्टम है, कोरल रीफ्स हैं, वो बहुत अच्छी कंडीशन के अंदर हैं for sure. Their presence is significant indicator of a strong coral ecosystem. Fine, they mainly feed on the algae. Algae पे फीड करते हैं, तो जनरली अगर आप देखोगे कहीं पे एल्गी ब्लूम है, एल्गल ब्लूम कहीं पे है, अगर जो शैवाल है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मिल रही है, हो सकता है वहाँ पे भी मरीन एरिया में सी स्लग्स आपको अच्छे से देखने को मिले। काफ़ी सारा इनका वेरिएशन होता है, इनके अलग-अलग प्रकार हैं, अलग-अलग शेप हैं, बहुत ज़्यादा वैरायटी इनमें देखने को मिलती है। ठीक है, ये हो गया आपका सी स्लग। नेक्स्ट है पित्ताज, ये एक तरह का बर्ड है पित्ताज। तो यहाँ पे पहली बार इनका सेंसस किया गया। मैंग्रोव्स जो हैं वहाँ पे eastern part of the India में जो मैंग्रोव्स हैं वहाँ पे एक बर्ड स्पीशीज है जिसका नाम है पित्ताज। ये देखने में इस तरह से लगेगा। ओके, फर्स्ट एवर इसका सेंसस किया गया, मतलब इन्होंने काउंटिंग करने की यहाँ पे कोशिश की और ये किया गया उड़ीसा के कोस्टल डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर। ठीक है, इस वजह से ये बर्ड स्पीशीज जो है चर्चा में है। So you must be aware कि हाँ यार ये अगर नाम दिया जाए कि हाँ मैंग्रोव पित्ता क्या है, पहली बात तो बर्ड स्पीशीज है, क्या इंडिया में मिलता है? हाँ इंडिया में मिलता है। फिर हम आगे बात करेंगे। ठीक है, अब ये इसका जो रेंज है, हैबिटेट है, इंडिया से लेके एक्सटेंड कर रहा है South East Asia, Malaysia, Indonesia तक जा रहा है। गेटिंग दिस, इंडोनेशिया तक ये यहाँ पे जाएगा। इंडिया में अगर आप देखोगे तो ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया में आपका आसानी से मिल रहा है, स्पेशली मैंग्रोव पार्ट जो है वहाँ पे मिलता है। Okay, this is a kind of bird species here. Range हम बात कर चुके हैं कहाँ पे मिल रहा है, mangrove and nipa palm forest हैं, जो भी कीट वगैरह हैं, मतलब इंसेक्ट हैं, मॉलस्क हैं, क्रस्टेशियंस जो भी वहाँ मिल रहा है पानी में उनको खा रहा है। नियर थ्रेटन्ड स्पीशीज आपकी है, नियर थ्रेटन्ड स्पीशीज है, found in the few pockets of the eastern India. Eastern part of the India specially you will see कि बंगाल और उड़ीसा वाला जो रीजन है, जैसे भीतरकनिका के मैंग्रोव्स हैं, सुंदरवन के मैंग्रोव्स हैं, तो वहाँ पे ये आपका मिलेगा। ये इसका आईयूसीएन स्टेटस हो गया नियर थ्रेटन। नियर थ्रेटन का मतलब है जो वल्नरेबल, एंडेंजर, क्रिटिकली एंडेंजर वाली कैटेगरी है वहाँ पे ये नहीं है। गेटिंग दिस, आ गया समझ में?
नेक्स्ट आ जाते हैं। देखो शालिग्राम का नाम आपने सुना होगा, शालिग्राम शिला आप जानते होंगे, या हिंदू, अ, जो रिलीजन है वहाँ पे तो इनको पूजा जाता है, हिंदूज बेसिकली पूजा करते हैं, क्योंकि ये जो स्टोन है शालिग्राम शिला या शालिग्राम जो स्टोन है, इसको माना जाता है कि विष्णु का, लॉर्ड विष्णु का अवतार है। इसके साथ कुछ माइथोलॉजी भी जुड़ी हुई है, गेटिंग दिस, कि, अ, जो तुलसी हैं उन्होंने कुछ श्राप दिया इस तरीके से, तो फिर वो एक इस फॉर्म में आए। लेकिन हमारे लिए न्यूज़ में क्यों है, चर्चा में क्यों है, ये थोड़ा देख लेते हैं। देखो क्लाइमेट चेंज एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है, ठीक है, और उस वजह से आप देखोगे कि शालिग्राम जो है, है ना, इनका, इनके ऊपर भी खतरा मंडरा रहा है, क्योंकि इनका जो ओरिजिन है, जिस जगह से ओरिजिन है, जिस रिवर से ये ओरिजिन वहाँ पे कर रहे हैं, उसका कोर्स शिफ्ट हो रहा है, काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हो रही है, इस वजह से ये आपका चर्चा में रहा। Shaligrams the sacred fossil that has been worshipped by the Hindus are becoming rarer because of the climate change. तो इसको देख लेते हैं पहले तो शालिग्राम है क्या, गेटिंग दिस, फिर आगे मूव करते हैं, ठीक है। शालिग्राम या शालिग्राम शिला जो है एक तरह का फॉसिलाइज्ड स्टोन है और ये आपका बना होता है एमोनाइट से। एमोनाइट क्या है, एक तरह का एक्सटिंक्ट क्रीचर, क्रीचर है, सी क्रीचर आपका रहा जो अभी नहीं मिलता है, विलुप्त हो गया है, है ना। तो उसके जो फॉसिल्स हैं, ठीक है, उससे ये आपका बन रहा है, related to the modern squids. They collect, they are collected from the river bed और द बैंक्स ऑफ काली गंडक, है ना। गंडक रिवर आप जानते हैं नेपाल से होती हुई आती है और आपका गंगा में आके मिलती है बिहार के अंदर। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है गंगा की। गंडक का ओरिजिन है कहाँ से, नेपाल से। तो ये जो गंडक रिवर है उसी की एक ट्रिब्यूटरी है काली गंडक रिवर, ठीक है। तो काली गंडक जो रिवर है उसका जो रिवर बेड है, है ना, रिवर बेड है, तो वहाँ पे ये जो एमोनाइट्स हैं, ये जो फॉसिलाइज्ड आपकी, अ, सी क्रीचर्स हैं, ठीक है, ये, अ, ये वहाँ पे उस बेड पे मिलते हैं और जो रिवर का फ्लो है उसकी वजह से हमें क्या मिलते हैं, हमें ये शालिग्राम शिला मिलती है। फाइन, ये हमें शालिग्राम शिला मिलती है क्योंकि ये जो बेड है, रिवर बेड आपको दिख रहा है जहाँ से पानी जाएगा, तो ये फॉसिल्स हैं यहाँ पे रिवर बेड में और इसके अंदर एमोनाइट्स है जिसकी वजह से हमें शालिग्राम शिला मिलती है। अब ये क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि इसका जो ओरिजिन है, बाय द वे, अ, जो आपका काली गंडक रिवर है इसका जो ओरिजिन है वो नेपाल तिब्बत बॉर्डर के ऊपर है, ठीक है। द नेम शुड बी, अ, मुस्तांग, ये वैली है मुस्तांग वैली, तो बिल्कुल जो बॉर्डर है, अ, नेपाल और तिब्बत का, उस बॉर्डर पे आपका सिचुएटेड है। फाइन, तो वहाँ से ये ओरिजिन कर रही है। अब हो क्या रहा है, ग्लेशियर्स आपके पिघल रहे हैं, ये रिवर जो है इसमें वाटर फ्लो कम है, ये अपना जो कोर्स है, रिवर कोर्स है, अपना रास्ता है, ये बदल रही है। तो ग्लेशियर डिसअपियर कर रहा है, रिवर अपना जो है छोटी हो रही है, अपना रास्ता चेंज कर रही है, इसकी वजह से जो शालिग्राम हमें मिल रही थी शिलाएं वो अब कम हो रही हैं। तो इसको लेके एक न्यूज़ रही और इस कॉन्टेक्स्ट में आपको ये ध्यान रखना है, व्हाट इज़ द सोर्स वगैरह वगैरह, ठीक है।
आगे आते हैं, ब्लैक बक जो है इसके ऊपर एक स्टडी की गई, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस की तरफ से एक स्टडी की गई, इसको लेके हिंदू में ये न्यूज़ थी। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस में एक स्टडी की कि किस तरह से जो ब्लैक बक हैं या काले हिरण जिनको कहते हैं वो, अ, एक तरह से डेवलपमेंट चैलेंज जो है, है ना, अ, अपना या फिर, अ, अपनी सर्वाइवल का जो चैलेंज है उसको फेस कर रहे हैं, कैसे ये सब चीज़ें चल रही हैं। तो कुल मिला के ब्लैक बक चर्चा में रहे, इसके बारे में बेसिक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ब्लैक बक अगर आप देखोगे इसको इंडियन एंटीलॉप भी कहते हैं, ठीक है, ये इंडिया में भी मिलता है, नेपाल में भी मिलता है, यहाँ से बाहर नहीं मिलेगा, ठीक है। Antelope is native to and found mainly in the India, मतलब इंडियन सब कॉन्टिनेंट है वहाँ पे जनरली मिल रहा है। तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान ये आ गए, आ, लेकिन पाकिस्तान बांग्लादेश में फ़िलहाल नहीं मिलेगा, अभी वहाँ से एक्सटिंक्ट हो चुका है। प्रेजेंट डे इंडिया है, वहाँ पे देखोगे ये जो एरिया है इसका यहाँ पे मिल रहा है, लगभग आठ ऐसे राज्य हैं, स्टेट्स हैं जहाँ पे ये मिलता है। गेटिंग दिस। इसका जो हैबिटेट है वो आप देखोगे तो, आ, सेमी एरिड ग्रासलैंड्स टाइप हैं, है ना, ग्रासलैंड्स हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे तो कुछ बेसिक चीज़ें, लीस्ट कंसर्न, लीस्ट कंसर्न ये इसका आईयूसीएन स्टेटस है। इंडिया का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, जो स्पीशीज़ के प्रोटेक्शन के लिए, वाइल्ड लाइफ के प्रोटेक्शन के लिए बनाया, उसमें मैक्सिमम प्रोटेक्शन इसको दे रखा है। मतलब वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो है उसके शेड्यूल वन में इसको रखा हुआ है। कहाँ पे रखा हुआ है? शेड्यूल वन में इसको रखा हुआ है। आ रहा है समझ में? Black buck mainly during the day, day time पे एक्टिव रहेगा, ठीक है, क्योंकि काफ़ी सारी स्पीशीज़ होती है जो नॉक्टर्नल होती है, मतलब रात को एक्टिव रहती है, लेकिन ये आपका डे टाइम में ही एक्टिव रहता है। ग्रासलैंड्स में आपका मिलता है, ये इंडिया का आपने देख ही लिया। अगर कहता है कि यहाँ पे मिलता है, यहाँ नहीं मिलता, या फिर स्टेटमेंट देके कंफ्यूज करेगा कि केवल राजस्थान में ही मिलता है और कहीं नहीं मिलता। So try to be aware about these kind of tricks that UPSC generally plays. इसकी खास बात क्या है, मेल जो ब्लैक बक हैं इनका डिस्पर्सल ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि इनको अपना जो, अ, जीन पूल है, है ना, पॉपुलेशन है, वो मेंटेन करना है, बढ़ाना है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में इनका डिस्पर्सल ज़्यादा है फीमेल के कंपैरिजन में। थ्रीट परसेप्शन लगभग सारी स्पीशीज़ का एक ही होता है, है ना। मोर और लेस अगर आप देखोगे किसी भी स्पीशीज़ को जो थ्रीट है, अ, जो खतरा है, वो सबसे बड़ा खतरा किससे है? हैबिटेट डिस्ट्रक्शन। जिस जगह पे वो रह रहे हैं वही अगर डिग्रेड हो जाएगी, वही खत्म हो जाएगी, डिस्ट्रक्शन हो जाएगा, तो उस स्पीशीज़ का सर्वाइवल कैसे होगा? तो habitat destruction is one of the major cause along with the invasive species. Invasive species भी बहुत बड़ा कॉज है, ये भी UPSC ने पूछ रखा है प्रीलिम्स के अंदर। खैर आगे चलते हैं, ये आपने डिस्पर्सल वगैरह इसका ध्यान रखा है।
अब राजस्थान के अंदर एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ताल छापर, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि ब्लैक बक के लिए ही फेमस है, काले हिरण के लिए ही फेमस है, ठीक है। अगर लोकेशन देखेंगे राजस्थान स्टेट का नाम ध्यान रखना है। अगर आप उस स्टेट से आते हो तो आपके स्टेट पीसीएस के लिए उस डिस्ट्रिक्ट का नाम भी याद रखो जहाँ पे वो चीज़ है। अदरवाइज बाकी सब बच्चों के लिए स्टेट का नाम इज़ मोर देन सफिशियंट, उतना याद कर लोगे मोर देन सफिशियंट है। तो ये लोकेशन इसका है। ताल छप्पर सेंचुरी एक और वजह से न्यूज़ में रही। एक तो ये ब्लैक बक का हैबिटेट है वो तो ठीक है, और कई जगह पे भी ब्लैक बक पाए जा रहे हैं, काले हिरन पाए जा रहे हैं, but why this Tal Chhapar black buck sanctuary was in news? क्योंकि यहाँ पे जो राजस्थान सरकार है वो इसका जो इको, अ, सेंसिटिव जोन है, इको सेंसिटिव जोन है जहाँ पे जो डेवलपमेंट या इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ हैं, माइनिंग वगैरह हैं, उनको रेगुलेट किया जाता है, उनको ऐसा अलाउ नहीं करते हैं। तो ये क्या कर रहे थे, उस इको सेंसिटिव जोन को कम करना चाह रही थी राजस्थान सरकार, उस वजह से ये न्यूज़ में था। राजस्थान हाई कोर्ट ने इंटरवीन किया, suo motu public interest litigation, मतलब स्वतः संज्ञान उसका लिया और कहा कि नहीं आप इसको रिड्यूस नहीं कर सकते हो, ठीक है, इस तरह से रिड्यूस नहीं कर सकते हो माइनिंग वगैरह के लिए, और इनका प्रोटेक्शन इंश्योर किया। गेटिंग दिस? आ रहा है समझ में? चलिए, तो ये हुआ आपका black buck, Tal Chhapar black buck sanctuary, ठीक है। इससे पहले कोरिंगा सेंचुरी भी न्यूज़ में थी, तो ये आप ध्यान रखिए क्योंकि UPSC में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं और ये क्वेश्चन ईजी नहीं होते हैं, इतना ईजी नहीं है, क्योंकि पहली बात तो कि आपको कवरेज करना है, कवरेज करने के बाद फिर याद करना है, याद करने से काम नहीं चलेगा क्योंकि एक बार पढ़ा तो भूल जाओगे, है ना। फिर इसको क्या करना है, मेमोराइज करना है, जिसको हम कहते हैं रट्टा मारना है। तो उसके लिए आपको अपने शॉर्ट नोट बनाने हैं, इन चीज़ों के शॉर्ट नोट बनाने हैं पॉइंट फॉर्मेट में। आप देखोगे मुश्किल से कुछ, आ, पूरा जो Environment है विद इन फिफ्टी पेज आपका कवर हो जाना चाहिए शॉर्ट नोट के फॉर्म में, ठीक है। उस पचास पन्ने को अगर पचास बार रिवाइज कर लोगे तो फिर कहाँ क्वेश्चन छूट रहा है। तो अगर प्रीलिम्स की, अ, प्रिपरेशन जो है तरीके से कर रहे हो तो प्रीलिम्स कोई बहुत बड़ा हर्डल नहीं है। But now the thing is that आज के टाइम पे जिसे हम कहते हैं ना एक हवा सा हो जाता है, वो वाली चीज़ है। तो तरीके से अगर पढ़ाई करोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। आगे आ जाते हैं। रेड सैंड बोआ, ये दो मुहा सांप भी इसको कहा जाता है, आपने देखा होगा अलग-अलग जगह पे अलग-अलग इसके नाम है। दो मुहा सांप इसको कहते हैं, क्यों कहते हैं? क्योंकि इसका जो, अ, टेल है, है ना, टेल और इसका जो, अ, आगे वाला जो माउथ है, ये देखोगे दोनों के अंदर बराबर वो है, है ना। टेल इसकी पतली नहीं है, जनरली जो स्नेक होता है टेल पीछे जाके थिन हो जाती है, ऐसा नहीं है, वो सेम है, इसलिए देखने में ऐसा लगता है कि दो मुंह है, लेकिन होता नहीं है, दो मुंह नहीं होता है, <laughs> एक ही होता है। जनरली विलेज एरिया में, गांव में ऐसा देखा जाता है कि ये दो मुंह वाला सांप आ गया। तो हम बचपन में ये सोचते थे कि क्या पता इसके दो ही मुंह होते हैं, ये तो और ज़्यादा खतरनाक होगा, एक मुंह वाला सांप ही इतना खतरनाक होता है।
हाँ, ये सारा हम प्रीलिम्स वाले बैच में ये सब चीज़ें करेंगे, ये तो करेंगे ही, और बहुत कुछ कंटेंट है करने के लिए, ठीक है। प्रीलिम्स वाला जो बैच है उसमें तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं करने के लिए। आ, चलिए, रेड सैंड बोआ की हम बात कर रहे हैं, इंडियन सैंड बोआ, ये नॉन वीनमस स्पीशीज है, है ना, जहरीला नहीं होता है, सबसे बड़ी चीज़ ये ध्यान रखेंगे। Found throughout the dry parts of the Indian subcontinent, ये इसका हैबिटेट हो गया, पूरे इंडिया में लगभग हर जगह पे ही आपका मिलेगा। Okay, as you can see, ये आई यू सी एन की वेबसाइट है, उस पर आप जाएंगे तो इसका जो स्टेटस है, थ्रीट स्टेटस है, वो नियर थ्रीटन्ड है। नियर थ्रीटन्ड मतलब ये थ्रीटन्ड स्पीशीज में नहीं आएगा। अगर वल्नरेबल, एंडेंजर, क्रिटिकली एंडेंजर में होता तब ये थ्रीटन्ड स्पीशीज में आता, लेकिन ये तो नियर थ्रीटन है, मतलब अभी फिलहाल के लिए इसको कोई थ्रीट नहीं है। अब इसका एरिया देखोगे, हैबिटेट, तो थ्रू आउट द इंडिया मिल रहा है, हर जगह पे ही मिल रहा है, even some part of the Pakistan as well, Afghanistan, Pakistan यहाँ पे भी मिल रहा है। लेकिन ये डिक्रीजिंग है, है ना। वाइल्ड लाइफ में तो हर जगह पे आप देखोगे डिक्रीजिंग ट्रेंड ही है, सबकी पॉपुलेशन डिक्रीज ही हो रही है, बहुत कम ऐसे एग्जाम्पल है जहाँ पे कुछ इंक्रीज देखने को मिलेगा। ये केवल प्रीलिम्स के लिए हैं करंट अफेयर, बहुत सारा ऐसा पार्ट है जो केवल प्रीलिम्स में ही आपका काम आएगा, है ना। लेकिन प्रीलिम्स भी एक ऐसी चीज़ है कि उसको क्रैक करोगे, क्वालिफाई करोगे, तभी तो मेंस लिखने को मिल रहा है। आगे आते हैं ड्रग रेजिस्टेंट फंगस। ये बहुत आ, एक तरह से मतलब चर्चा में भी था और एक तरह से मानिए बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है। एक जो फंगस होती है वो चर्चा में रही, दिल्ली के हॉस्पिटल्स हैं, है ना, वहाँ पे काफ़ी सारे ऐसे जो आवारा कुत्ते होते हैं, स्ट्रे डॉग्स होते हैं, उनमें वो फंगस का इन्फेक्शन देखा गया, ठीक है। और इस फंगस की खास बात क्या है, क्यों ये बहुत बड़ा कंसर्न है या चिंताजनक खतरे वाली बात है, क्योंकि ये मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट है। फाइन, ड्रग रेजिस्टेंट फंगस है जो आइडेंटिफाई की गई ग्लोबल थ्रीट के रूप में। डब्ल्यू एच ओ ने कहा कि ये जो फंगस है इसका नाम है कैंडिडा ऑरिस, तो इसका नाम याद रखिए। वैसे कैंडिडा वर्ड शुरू में जुड़ गया है तो जो साइंस वाले बच्चे हैं, बायोलॉजी जिनका बैकग्राउंड है, उनको आइडिया लग गया होगा कि हाँ यार some kind of fungus is there, ये किसी न किसी तरह की ये फंगस है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या है, आ, ये काफ़ी सीवियर इलनेस कॉज कर रही है ग्लोबल थ्रीट के रूप में। डब्ल्यू एच ओ ने भी इसको डिक्लेयर कर रखा है और इंडिया से पहले जापान में इसको रिपोर्ट किया था। लेकिन दो तीन चीज़ें जो आपको ध्यान रखनी है, एक तो ये मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट है, फिर इसमें ध्यान रखना है कि ये ब्लड स्ट्रीम में जा रही है, नर्वस सिस्टम या हमारे इंटरनल ऑर्गन को भी अफेक्ट करती है। इन जनरल क्या होता है, फंगल इन्फेक्शन सुपरफिशियल होते हैं, है ना, टॉपिकल होते हैं, बॉडी के अंदर कंपैरेटिवली कम देखने को मिलते हैं। लेकिन ये क्या है, इन्वेजिव आपका फंगस है, इसका नाम याद रखिए और इसके बारे में ये कैरेक्टरिस्टिक ध्यान रखिए। फैल जाएगी, कॉन्टैक्ट में आने से फैल जाती है, ठीक है। और इससे खतरा ये भी बना हुआ है कि जो पेट हैं, हमारे एनिमल्स हैं, उनके अंदर अगर ये होती है, वहाँ से ह्यूमन के अंदर फैल जाती है, तो रिस्क काफ़ी ज़्यादा इसको लेके हैं। Getting this.
स्लॉथ बियर चर्चा में रहा। स्लॉथ बियर की अगर हम बात करें, ये आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। देखो काफ़ी सारे बच्चे हैं वो कह रहे हैं कि सर हमने करंट अफेयर वाला कोर्स ले रखा है, सो दैट्स फाइन। वो करंट अफेयर वाला कोर्स तो आपका 15 तारीख को शुरू हो रहा है, है ना, और वो करंट अफेयर वाला कोर्स तो उसी तरह से चलेगा। तो वहाँ पे तो हम पूरा कोर्स ही कवर कर रहे हैं, getting this. So this part will also be taken in that particular course. तो मैं यहाँ पे बता दूँ कि करंट अफेयर का कोर्स आपका 15 जनवरी से शुरू होगा, तो उसमें हम पूरा कवर करेंगे, है ना, Environment इंक्लूडिंग these species और Environment का जो करंट अफेयर है, फिर आपके ज्योग्राफी का, एग्रीकल्चर का है, international relation, places in news, economy, polity, art and culture, तो पूरा ही हो रहा है वहाँ पे, है ना। So do not worry about that, वो तो आपका 15 तारीख से होगा, मॉर्निंग में सुबह 11 बजे उसकी क्लास है, ठीक है। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जो बच्चे चाहें वो ज्वाइन कर सकते हैं। स्पेशली अगर आप इस साल प्रीलिम्स दे रहे हो, definitely you must go for this course without any thought. चलिए, स्लॉथ बियर है, नेटिव है इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, ठीक है, भारतीय उपमहाद्वीप में आपका पाया जाएगा। तो इंडिया के अलावा श्रीलंका, भूटान और यहाँ पे भी आपका पाया जाएगा। वल्नरेबल आईयूसीएन की रेड लिस्ट के अंदर अगर आप देखोगे वल्नरेबल स्पीशीज़ है, मैक्सिमम प्रोटेक्शन दे रखा है इंडिया का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है 1972 वाला, शेड्यूल 1 में रखा हुआ है। इसको लेबिएटेड बियर भी रहते हैं, क्यों कहते हैं क्योंकि इसका जो लोअर लिप है, है ना, वो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग है, इसलिए इसको लेबिएटेड अब बियर के नाम से भी कहा जाता है। इसके बारे में एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट जो याद रखेंगे वो है कि ये हाइबरनेट नहीं करते हैं। हाइबरनेशन पाया जाता है जनरली, आपने देखा होगा पोलर बियर है, है ना, वहाँ पे देखने को मिलता है कि वो ठंड तेज होती है तो हाइबरनेशन में चले जाते हैं, जिससे उनका मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है, बॉडी को एनर्जी की कम जरूरत पड़ती है, और वो सर्वाइवल एक टेक्निक है, एक तरह की टैक्टिक है, अडाप्टेशन आप कह सकते हो सर्वाइव करने का। फाइन, आ गया समझ में? आगे आ जाते हैं नेक्स्ट जो टॉपिक है एशियाटिक ब्लैक बियर, इसके बारे में थोड़ा सा ध्यान रखें। 7 सब स्पीशीज हैं और इसमें से हिमालयन जो ब्लैक बियर है इंडिया में पाया जाता है। इंडिया में भी आज की तारीख में अगर आप देखेंगे तो केवल कुछ ही स्टेट हैं जहाँ पे मिल रहा है। कुछ हिमालयन स्टेट हैं, Arunachal, Sikkim, okay, you have, uh, Jammu Kashmir etcetera, केवल वहीं पे मिल रहा है। ओके, इंडिया के अलावा आप देखोगे तो ईस्टर्न अगर हम दे-, देखते हैं कि साउथ ईस्ट एशिया के कुछ पार्ट हैं वहाँ पे भी आपका मिलता है, चाइना में भी मिल रहा है। तो ये जो ब्राउन एरिया दिख रहा है ना, केवल वहीं पे मिल रहा है। जो रेड वाला एरिया है वहाँ पे पहले मिलता था, आज ये गायब हो चुका है। इसका आईयूसीएन में स्टेटस देखोगे तो वल्नरेबल है, या आईयूसीएन की वेबसाइट है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। गेटिंग दिस। कई जगह पे हमने क्या कर रखा है, जो स्पीशीज है उसके बायोलॉजिकल ना-, नाम डाल रखा है, जैसे ये है तो इसको आपको रट्टा नहीं मारना है, बायोलॉजिकल नेम आपको रटना नहीं है, ठीक है, इतना भी डिफिकल्ट नहीं बनाना है एग्जाम को। जो रटने की चीज़ें हैं वो रटनी पड़ेगी, जैसे टाइगर रिजर्व है। बाय द वे स्पीशीज़ की अगर हम बात करें तो टाइगर बहुत इंपॉर्टेंट है, राइनो बहुत इंपॉर्टेंट है, जीरो पोचिंग हुई है, उस समय पे न्यूज़ में था, एक बार और न्यूज़ में था। टाइगर जो हैं फिफ्टी इयर्स प्रोजेक्ट टाइगर को हो चुके हैं, टाइगर को बहुत अच्छे से कर लेना। टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी इंडिया के अंदर जितने भी टाइगर रिजर्व्स हैं फिफ्टी फोर, ये बिल्कुल टिप्स पे रटे होने चाहिए। इसी तरह से चीता है, चीता री इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट है, वो चर्चा में रहा, चीता इंपॉर्टेंट है। वल्चर्स आपके इंपॉर्टेंट है, उसको डिटेल में कवर करना है। वल्चर एक्शन प्लान भी है, कुछ वल्चर की स्पीशीज हैं वो भी न्यूज़ में है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें, कोई भी अगर हम चीज़ पढ़ रहे हैं उसके पीछे रीज़न है, है ना, क्योंकि UPSC ने पिछले जितने भी समय में क्वेश्चन पूछे हैं किसी न किसी तरीके से वो चीज़ें चर्चाएँ में रही, इसलिए क्वेश्चन पिक किए गए। तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Fine. North east mithun gets the food animal tag, food animal tag मिला है मिथुन को। तो ये देखने में आपको हाँ, लगेगा जिस तरह से ऑक्स होता है या आ, तो थोड़ा उससे अलग है। मिथुन जो होते हैं ये आपके नॉर्थ ईस्ट में मिलते हैं। फाइन, इंडिया के अंदर अगर आप देखोगे तो ये स्टेट एनिमल भी है, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड के अंदर स्टेट एनिमल का भी कैटेगरी इसको दिया हुआ है। चर्चा में क्या होता है, क्योंकि इसको एफ जो फूड सेफ्टी अथॉरिटी है इंडिया की, उसकी तरफ से फूड सेफ्टी अथॉरिटी जो है इंडिया की, उसकी तरफ से इसको फूड एनिमल जो है उसका टैग दिया गया। तो ये हो रहा है कि मिथुन जो है इसके जो मीट है, इससे बनने वाले जो प्रोडक्ट्स हैं, काफ़ी अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट्स हैं जिसको मार्केट किया जाता है, वेफर्स हो गए एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। और तो ओवरऑल फूड टैग देने का इसका पर्पस यही था कि वहाँ पे जो ट्राइबल्स हैं, ठीक है, वो इसके कंजर्वेशन को बढ़ावा दें, उनको इनकम भी यहाँ पे जनरेट हो जाए। क्योंकि देखो इसके अंदर क्या होता है, ये जो एनिमल है मिथुन जो है ये सेमी डोमेस्टिकेटेड है। सेमी डोमेस्टिकेटेड मतलब इसको ज़्यादा खर्चा नहीं करना पड़ता फार्मर्स को पालने के लिए। ये अपना जंगलों में छोड़ दो इसको, जंगलों में घूमता रहेगा, वहाँ पे अपना खाना शेल्टर सब देख लेगा। जनरली क्योंकि वहाँ पे क्या है, नॉर्थ ईस्ट में सॉइल जो है वो एसिडिक है, है ना, तो इनको साल्ट की इनकी रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो पाती, इसलिए फार्मर्स के पास आते हैं साल्ट चाटने के लिए। जैसे फार्मर ने साल्ट यूँ दिया तो ये जनरली देखे जाते हैं कि साल्ट जो है फार्मर के हाथों से ले रहे हैं, खा रहे हैं। उस कॉन्टेक्स्ट में ये क्या है, सेमी डोमेस्टिकेटेड आपका कैटल की श्रेणी में रखा जाता है। Getting this, north east India में मिल रहा है, उसके अलावा बांग्लादेश, म्यांमार, चाइना तक इसका डिस्ट्रीब्यूशन है। इनको ड्रंग ऑक्स या गयाल के नाम से भी जाना जाता है, ये नाम भी ध्यान रखिए। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड के स्टेट एनिमल हैं। इसके अलावा आप देखोगे मणिपुर, मिजोरम में भी ये मिलते हैं मिथुन, ठीक है। इनपुट कॉस्ट कम है इसलिए इसका बिजनेस पोटेंशियल है, क्योंकि फार्मर को कोई इनपुट कॉस्ट आ नहीं रहा, अपना खुद का खा पी लेते हैं, घूम लेते हैं, तो उस पर कोई खर्चा नहीं करना पड़ रहा है कि उसका रख रखाव करना है, लेबर कॉस्ट है, या फिर उसको चारा फॉडर डालना है, उसकी कॉस्ट है। इसलिए गवर्नमेंट चाह रही है कि यहाँ पे इसका बिजनेस पोटेंशियल अच्छा है, उसको एक्सप्लोर करना चाहिए, है ना, we should go for this.
आ गया समझ में? जर्डॉन्स नैरो माउथेड फ्रॉग, ये चर्चा में आपका रहा। और इसका एक और नाम है, ये नाम आपको ध्यान रखना है, मालाबार हिल फ्रॉग भी इसको कहते हैं। इसके अलावा माउंटेन डॉट फ्रॉग भी कहते हैं। गेटिंग दिस? तो ये वापस से रीडिस्कवर किया गया है लगभग 90 इयर्स बाद में, इस वजह से ये चर्चा में है। तो पहली चीज़ तो आपको हो सकता है मालाबार हिल फ्रॉग ना दे, ये लिखे जर्डॉन्स नैरो माउथेड फ्रॉग, क्या इंडिया में मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, इंडिया में मिल रहा है, कहाँ पे मिल रहा है, क्या नॉर्थ ईस्ट में मिलता है या फिर वेस्टर्न घाट में मिल रहा है, तो वेस्टर्न घाट में मिल रहा है, ठीक है। एंडेमिक है वेस्टर्न घाट के अंदर, इसका क्या मतलब है, वेस्टर्न घाट के अलावा हायर एल्टीट्यूड, ऊंचाई वाले क्षेत्रों के अलावा और कहीं नहीं मिलेगा, ये मतलब है। फाइन। आईयूसीएन स्टेटस देखोगे नियर थ्रीटेंड है तो थ्रीटेंड कैटेगरी में नहीं आएगा। आगे हम आ जाते हैं, मेंस आंसर राइटिंग को Sure IAS App पे हिंदी में भी डालो, कोशिश करते हैं यार। देखो अभी तो एक बार इंग्लिश में हमने शुरू किया है और धीरे धीरे एक एक कदम आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि अभी जो हमने इनिशिएटिव लिए हैं हम चाहते हैं कि वो कंटिन्यू रहें। Sure IAS App का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। डेली अपनी प्रीलिम्स की practice, daily answer writing practice कर सकते हैं। ये फ्री रिसोर्सेज हैं जो ऐप पे अवेलेबल हैं, डेली बेसिस पे ये आपका रहता है। यूरेशियन ऑटर ये जम्मू कश्मीर में देखा गया, ये देखने में कुछ इस तरह से लगता है, बड़ा ही प्यारा आपका जानवर है। गेटिंग दिस? तो यूरेशियन जो ऑटर है इसको जम्मू कश्मीर में आपका एक रिवर है वहां पे इसको देखा गया। What is the name? Neeru stream है ये, जो नीरू रिवर है आपका, ये ट्रिब्यूटरी है किसकी? चेनाब रिवर की, ये आपको याद रखना है। चेनाब रिवर की ट्रिब्यूटरी है नीरू रिवर, और उस कॉन्टेक्स्ट में ध्यान रखना है। तो ये जो आपको फोटोग्राफिक एविडेंस हमें मिला है ऑटर का, ये ऑटर क्या है? ऑटर मैमल्स में आएंगे, ठीक है। ये एक्वेटिक भी होते हैं, सेमी एक्वेटिक भी होते हैं। एक्वेटिक का मतलब पानी में रहेगा, मरीन है मतलब हाँ, आ, जो मरीन वाटर है वहां पे भी मिलेगा, सेमी एक्वेटिक लैंड और वाटर दोनों पे रह सकता है। यूरेशियन ऑटर क्लासीफाई है नियर थ्रीटन्ड में, ये ध्यान रखना है। इंडिया में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल्ड सेकंड में प्रोटेक्शन दे रखा है। और कोई भी जो एनिमल होता है, कोई भी जो वाइल्ड लाइफ स्पीसीज होती है, उसके बॉडी पार्ट्स का ट्रेड होता है, है ना। कई जगह पे आप देखोगे उसके बॉडी पार्ट्स को किसी पर्पस के लिए यूज़ किया, कई जगह पे किसी पर्पस के लिए यूज़ किया। तो यहाँ पे आप देखोगे इसके बॉडी पार्ट्स में ट्रेड हो, उसकी वजह से उसके सर्वाइवल पे कोई थ्रीट ना आए, इस वजह से इंटरनेशनल लेवल पे एक ट्रीटी हो रखी है। ये है साइट्स आपकी ट्रीटी, ठीक है, वाशिंगटन ट्रीटी के नाम से भी जानते हैं। तो उसके अंदर मैक्सिमम प्रोटेक्शन इसको दे रखा है, अपेंडिक्स वन के अंदर रखा है, मतलब मैक्सिमम प्रोटेक्शन आपका दिया हुआ है। लोकल कई नाम है इसके, हुंडेर हुड वगैरह, ये आप देख सकते हैं।
नेक्स्ट हम आएंगे हॉर्स शो क्रैब, ये चर्चा में रहे क्योंकि ये डिसअपियर कर रहे थे, इसको लेके हिंदू में आर्टिकल था। उड़ीसा के कोस्ट से ये आपके डिसअपियर कर रहे हैं और उड़ीसा में जो चांदीपुर कोस्टल एरिया है वहाँ पे डिस्ट्रक्टिव जो फिशिंग प्रैक्टिसेस है उसकी वजह से ये आपकी पॉपुलेशन इनकी कम हो रही है। इनके बारे में क्या ध्यान रखना है कि ये मरीन और ब्रैकिश वाटर आर्थ्रोपॉड हैं। मरीन वाटर मतलब जो सी वाटर होता है जिसकी सैलिनिटी काफ़ी ज़्यादा है, और अगर हम देखें फ्रेश वाटर और मरीन वाटर के बीच की जो सैलिनिटी है वो है ब्रैकिश, तो दोनों जगह पे मिलेंगे। आ, ये आपके एक ट्रू क्रैब्स नहीं है, जो असली जो क्रैब कैटेगरी होती है वो वाली कैटेगरी में इसको नहीं रखा जाएगा। Okay, they are related to the arachnids, जहाँ पे जिस कैटेगरी में स्पाइडर, स्टिक ये जो आते हैं, स्कॉर्पियन, बिच्छू वगैरह, ये जिस कैटेगरी में आते हैं। तो मैंने अभी जब हमारा लेक्चर चल रहा था शुरू में मैंने कहा था कि एक बुक है जो शंकर आईएएस वाली Environment की बुक है, उसमें स्टैटिक पोर्शन जब आप पढ़ोगे तो उसमें चैप्टर जो है उसमें एक क्लासिफिकेशन कर रखा है कि हाँ अरेक्निड्स में कौन कौन से आ रही है, कौन सी कैटेगरी किसमें है। I was talking about this kind of classification. क्यों? क्योंकि अभी Environment पे इतना डीप में गया है कि आपको वो एक्स्ट्रा एफर्ट मारना ही पड़ेगा, क्योंकि जब से I F S I A S को क्लब किया है उसके बाद से Environment का वेटेज बढ़ रहा है, बहुत चैलेंजिंग ये होते जा रहे हैं क्वेश्चन, तो थोड़ा सा उसी हिसाब से आपको भी तैयारी करनी है। Fine. Orissa is the largest habitat in the India for these horseshoe crabs, है ना। मरीन लिविंग फॉसिल भी इनको कहा जाता है क्योंकि पिछले लगभग 450 मिलियन ईयर्स से माना जा रहा है कि ये एग्जिस्ट कर रहे हैं। Fine. Blood of this crab, इसका जो ब्लड है वो काफ़ी सारे पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे आप देखेंगे रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट के लिए यूज़ करेंगे, प्री क्लैम्पसिया को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है। फाइन। प्रेगनेंसी के दौरान ये कंडीशन होती है तो उस समय पे भी इसको ब्लड को इसके यूज़ करते हैं। आ, ये ब्रीडिंग के लिए उड़ीसा कोस्ट में आते हैं। शेड्यूल 4 के अंदर प्रोटेक्शन इनको दे रखा है, मतलब ये भी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्टेड में ही आएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बाकी आ, जो टॉपिक्स हैं, okay, will be taking other topics in the next part. Okay, अभी के लिए आपके ये जो टॉपिक्स हैं हमने यहाँ पे कवर किए हैं, फिर और जो species हैं उनको नेक्स्ट पार्ट में यहाँ पे कवर करेंगे, जैसे फ्लैप शेल, टर्टल्स हैं, वल्चर्स हो गए, टाइगर के बारे में डिटेलिंग हो गई। Fine. So this is all for now. Okay, I hope ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। हेल्पफुल इन द सेंस कि चाहे आप अपने से तैयारी कर रहे हो या कैसे भी प्रिपरेशन कर रहे हो, है ना, यू मस्ट बी अवेयर कि हाँ किस तरीके से करंट अफेयर करना है और ये सारी चीज़ें। करंट अफेयर के लिए आपका एक कोर्स लॉन्च हो चुका है Sure IAS app पे। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कोर्स का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जहाँ पे सारे सब्जेक्ट के Current Affairs Prelims के लिए हम कवर कर रहे हैं। ठीक है, ये बैच आपका 15 तारीख से शुरू हो रहा है।
सब्सक्रिप्शन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। फीस हमने इसकी बहुत अफोर्डेबल रखी है। ये समझिए कि अगर आपने एक साल हिंदू पढ़ा है, है ना, घर पे पढ़ा के, घर पे अखबार मंगा के पढ़ रहे हो, उससे भी कम फीस यहाँ पे रखी है ताकि सब बच्चों को अफोर्डेबल रहे। So that was the purpose. So you can definitely go for this. अगर आप 24 का एग्जाम दे रहे हो, you should definitely go for this particular course. Okay, so this is all. कल मॉर्निंग में जो हिंदू एनालिसिस सेशन है उसमें मिलते हैं। This is all for today. Don't forget to like this session. Have a great day. Take care.